नमस्कार दोस्तों, SARS COVID two antibody test क्या होता है और अगर इस टेस्ट में आपके खून में एंटीबॉडीज़ पाई जाती हैं, यानी कि अगर ये टेस्ट पॉजिटिव आता है, तो क्या आप आगे आने वाले कोरोना वायरस के इन्फेक्शन से सुरक्षित हैं? सारी जानकारी दूंगा इस Video में, Video के एंड तक बने रहिएगा। तो एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं, वो हमारे इम्यून सिस्टम का एक पार्ट होती हैं और जब भी हमारे शरीर में कोई इन्फेक्शन आता है तो वो उससे फाइट करती हैं और ख़ुद ही बॉडी में प्रोड्यूस होती हैं। ऐसे लोग जो पहले कोरोना पॉजिटिव रह चुके थे लेकिन अब बिल्कुल ठीक हो चुके हैं, तो उनके Blood में एंटीबॉडीज़ बन चुकी हैं जो कि कोरोना से फाइट कर सकती हैं और उस कोरोना वायरस को हरा चुकी हैं। वो उनके Blood के प्लाज्मा पार्ट में रहती हैं और वो लोग भी वही लोग होते हैं जो प्लाज्मा डोनेट करते हैं और दूसरे पेशेंट्स की जान बचाते हैं अपना प्लाज्मा देकर। तो एंटीबॉडीज़ टेस्ट को लेकर लोगों के मन में बहुत डाउट रहते हैं, तो वो डाउट्स मैं आज क्लियर करूंगा। पांच पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ कि जो antibody test होता है वो ये बिल्कुल भी नहीं बताता कि आपको covid-19 का इन्फेक्शन है या नहीं। antibody test अलग होता है और R T P C R test जो कि covid-19 डिटेक्शन के लिए होता है वो अलग होता है। दूसरी चीज़ ये कि कुछ लोग सोचते हैं हम antibody test करा के अपना covid-19 देख लें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। antibody test सिर्फ ये दिखाता है कि आपके Blood में एंटीबॉडीज़ हैं या नहीं है, और R T P C R test दिखाता है कि आपको कोरोना वायरस का इन्फेक्शन है या नहीं है। तीसरी चीज़, अगर आपका antibody test पॉजिटिव आता है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको covid-19 का इन्फेक्शन था, नहीं, वो antibody किसी दूसरे वायरस की भी हो सकती हैं, वो वायरस कुछ भी हो सकता है। अगर आपको पहले किसी वायरस से इन्फेक्शन रह चुका है तो वो antibody उसकी भी हो सकती हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो covid-19 के ही antibody हों। चौथा पॉइंट और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो बहुत लोगों के मन में रहता है कि अगर आपका antibody test पॉजिटिव आता है और आपके Blood में एंटीबॉडीज़ हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप आने वाले covid-19 के इन्फेक्शन से सुरक्षित हैं पूरी तरह, ऐसा बिल्कुल नहीं है। covid-19 का वायरस अपने आप को अपग्रेड करता रहता है, उसमें म्यूटेशन होता रहता है, तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके Blood में antibody बन चुकी हैं वायरस के अगेंस्ट तो आगे आने वाले टाइम में भी आप वायरस से सुरक्षित हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है और ये अभी तक अननोन है। पांचवी चीज़, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपका antibody test नेगेटिव आता है, मतलब आपके अगर Blood में एंटीबॉडीज़ नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि आप वायरस से कभी एक्सपोज ही नहीं हुए हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप इन्फेक्शियस नहीं हो। हो सकता है आपको इन्फेक्शन हो लेकिन आपको सिम्टम अपीयर ना होते हो। और एंड में मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा उन लोगों से जो पहले कोविड पॉजिटिव रह चुके हैं, कोरोना से फाइट कर चुके हैं लेकिन अब बिल्कुल ठीक हो चुके हैं, और अगर आप एलिजिबल हैं प्लाज्मा डोनेट करने के लिए तो आप ज़रूर कीजिए। आपके एक बार प्लाज्मा डोनेट करने से किसी की जान बच सकती है, तो वो बहुत बड़ी बात है। मैं एक ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाकर रजिस्टर कीजिए और आप प्लाज्मा डोनेट ज़रूर कीजिए और लोगों की मदद कीजिए।
तो I think इस Video में आपको antibody test के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर कुछ और आपको डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपके डाउट्स क्लियर करूंगा। और आगे आने वाली वीडियोस में भी मैं आपके जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपकी क्वेरीज़ हैं antibody को लेके, प्लाज्मा डोनेशन को लेके, उन सब के मैं आपके आंसर करूंगा। कमेंट्स में मुझे बताइए।